दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल civil bazzar में। और आज हम आपको बताएंगे कि जो ठेकेदार होते हैं उनको घाटा क्यों लग जाता है, क्यों घाटे में चले जाते हैं ठेकेदार। आप देखिए, कभी भी ऐसे फील्ड में डायरेक्ट मत कूद जाया कीजिए कि आप उस फील्ड में जान ही ना रहे और देखे हो अचानक दूर दूर से या बातों में कि अरे उसमें बहुत सारा फ़ायदा हो और आप देख गए। आप मान के चलिए आप पीडब्ल्यूडी में काम कर रहे हैं और किसी दूसरे डिपार्टमेंट में अचानक से जा रहे हैं काम डालने के लिए, तो पीडब्ल्यूडी में जैसे बीस पच्चीस पर तीस परसेंट बिल हो जाते थे, इसमें भी चले जाते हैं। बाकी दूसरे काम कैसे होते थे ये हमेशा चेंज हो जाता है दोस्तों। आज के टाइम भी दोस्तों अगर मैं जाता हूँ तो वहाँ पहले मैं खुद देखता हूँ, क्योंकि मुझे भी बहुत चीज़ें नहीं पता रहता है हर डिपार्टमेंट के बारे में। आ, क्योंकि मैं दूसरा डिपार्टमेंट जाता हूँ तो मैं सीखना पड़ता है मुझे, वहाँ के ठेकेदारों से पता करना पड़ता है यहाँ का रेट सिस्टम क्या है, पेमेंट सिस्टम क्या है, कैसे काम होता है। जैसे देखिएगा कि बिहार में क्या होता है ना कि आप अगर काम वहाँ रोड का कीजिएगा तो वहाँ प्रोसेस बाय प्रोसेस होता है। जैसे आपका ग्रेड थ्री और अगर ग्रेड थ्री दिया हुआ है, जीएसबी दिया हुआ है, सोलिंग का दिया हुआ है, तो वहाँ टाइम टू टाइम होता रहेगा। वहाँ देखिएगा कि कुछ वहाँ ज़रूरत है और वहाँ इंजीनियर भी आके ये सब देखेगा कि ये सब हो रहा है कि नहीं हो रहा है, जहाँ मैं काम किया हूँ वहाँ पे। और ऐसे में क्या होता है कि जैसे फर्स्ट में कोटिंग किया उतना होना चाहिए, सोलिंग किया है जो, फिर अर्थवर्क किया गया है कि नहीं अच्छा से, फिर उसमें कोटिंग का, फिर जीएसबी अच्छे से है कि नहीं है, मिक्सचर अच्छे से बनाया गया है कि नहीं है, डब्ल्यूबीएम ग्रेड थ्री है कि नहीं है, डस्ट उसके ऊपर से डाला गया है कि नहीं है, सारा चीज़ों को अच्छा से देखा जाता है। दूसरी जगहों पे मैं देखता हूँ, एक दो जगह पे वहाँ पे अल्बेस्टर दे करके रोड बना दिया जाता है। अब अल्बेस्टर केवल अल्बेस्टर दे के ऊपर से प्लास्टर मार दिया गया, तो सोचिए उस रोड में कितना पैसा बचत होगा। तो उस हिसाब से वहाँ के लोग बिल्लो भी चले जाते हैं कि अट्ठाईस परसेंट, तीस परसेंट, पैंतीस परसेंट, क्योंकि फ़ायदा उतना होता है तो उतना चले जाते हैं। और अब क्या होता है कि अब उसमें जो नए ठेकेदार आते हैं वो कहीं दूसरी जगह जाएंगे और डाल देंगे अचानक इतना परसेंट बिल्लो कि अरे काम तो निकाल दिया जाएगा, अल्बेस्टर डाल के तो काम करने नहीं दे दिया जाएगा। और अब बिहार के कॉन्ट्रैक्टर उस जगह पे जाएंगे तो वहाँ पे भी ऐसा दिक्कत आएगा कि वो समझ ही नहीं पाएंगे, हो सके बिल्लों में लेके काम उनका करना पड़ जाए और अच्छा खासा लॉस का सामना करना पड़ जाए। देखिए दोस्तों, हर डिपार्टमेंट एकदम आप जाइएगा बिल्लो तो काम करने लायक नहीं रहेगा, आप बहुत उसमें झेल जाइएगा, उसमें काम नहीं कर पाइएगा, उसमें पैसा निकालने में आपको दिक्कत हो जाएगा। तो कोशिश कीजिए कि आप जो भी काम करने जा रहे हैं तो कुछ भी ऐसा हो तो उसमें अच्छे से काम करें और उसमें पहले बी ओ क्यू और अच्छा रेडी कर ले, वहाँ के ठेकेदारों से बात कर ले। एक दो ठेकेदार से बात कीजिएगा तो हो सके वो आपको भ्रम में डाले। अब पता है ठेकेदार भी अब ऐसे ऐसे है कि वो आपको कभी बताएंगे नहीं, कोई ठेकेदार आपको नहीं बताएगा।
लेकिन मैं सोचता हूँ कि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प कर दिया जाए, जिससे आप लोग को आने वाला प्रॉब्लम जो हो फिफ्टी परसेंट तक सॉर्ट आउट हो जाए। देखिए, पूरा परसेंट कोई सॉर्ट आउट जो बोलता होगा कि आपको सिखा दिया जाएगा, ये कर दिया जाएगा, वो कर दिया जाएगा, ये सब नहीं होता है। आप भी अगर मेरे पास वीडियो देख रहे हैं तो आपको कहीं ना कहीं कोई ठेकेदार से कहीं कुछ ना कुछ सीखे होंगे, तब जाके आए होंगे। मैं भी फील्ड में आया था तो ऐसा नहीं कि यूट्यूब देखा और सीख गया था, नहीं, ऐसा नहीं था। मैंने आसपास के लोगों से बहुत कुछ सीखा, बहुत इधर उधर से सीखा और कुछ यूट्यूब का भी योगदान उसमें कहा जा सकता है, क्योंकि मैंने बहुत कुछ उससे भी सीखा। तो आप भी ऐसे करके प्रैक्टिस करके अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं और इसमें बहुत पोटेंशियल है thekedari में कि आप इसमें अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं, लेकिन आपको सतर्क रहना पड़ेगा, क्योंकि लॉस का कोई कह नहीं सकता है कि कब क्या हो जाए, कब फ़ायदा हो, कब नुकसान हो। आप एक बार काम कीजिए, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इसको ज़रूर कीजिएगा, और अगर अच्छा नहीं लगता है तो आपको दिक्कत हो सकता है। शुरुआत में अगर आप मान के चलिए आप अट्ठारह से चौबीस साल के बीच के हैं और आपने अभी तक कोई कंपनी उम्पनी में काम नहीं किया है, तो मैं तो पहले बोलूँगा कि आप एक कंपनी में कहीं रह के काम कर लीजिए। इसलिए कि आप देखिए, आप सीखिएगा पहला तो सीखने के साथ साथ में आपको पता चलेगा कि काम कैसे होता है, काम में क्या क्या दिखते हैं, कितना प्रेशर है। साथ साथ में आपको दूसरे काम में जब आपको इतना मेहनत करना पड़ेगा तो आप सोचिएगा, तब जाके आप सोच पाइएगा कि अपने काम के लिए तो थोड़ा अधिक जाला झेलना ही पड़ेगा और तब आप टिक पाइएगा, नहीं तो ऐसे में आप हट जाइएगा, भाग जाइएगा। बहुत से ठेकेदार हैं जो छोड़ दे रहे हैं और भूखमरी का टाइम सिचुएशन भी आ गया ठेकेदारों का, बहुत सारे वीडियोज़ में आप देखते होंगे। तो ऐसे चीज़ों से बच के रहिए जिससे आपको लॉस ना लगे, एटलीस्ट फ़ायदा शुरुआत में ना हो तो लॉस भी ना लगे, आपको एक डेढ़ लाख दो लाख रुपए का फ़ायदा हो जाए जिससे आप आगे का सिचुएशन समझ पाए और काम कर सके। thekedari में पोटेंशियल है, लेकिन आपके पास पैसा होना चाहिए, उतना पैसा होगा तब जाके आप काम शुरू कर पाइएगा। दोस्तों इसी तरह की वीडियोज़ मैं अपने चैनल पर डालता रहता हूं, तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत से लोग हैं जो सब्सक्राइब नहीं किए हुए, यार क्या करो यार, अब यही विदेश का चैनल रहता है या, या विदेशी में इंग्लिश इंग्लिश में बनाया जाता तो वहाँ के देखते वहाँ के लोग सपोर्ट करते हैं। मैं एक बार चैनल एक खोल के देख रहा था तो उसमें बहुत से विदेशी था जो मेरे मेरे के बाद पहले से बना रहा था वीडियो, मतलब मैं उसे पहले से वीडियो बना रहा था और वो मेरे बाद आया था और बाद उसे बनाना शुरू किया और उससे सपोर्ट का अच्छा खासा मिलता है। और वही इंडिया में कुछ लोग हैं जो नहीं करते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग करते हैं और मुझे पता है कि आपने ज़रूर सब्सक्राइब किया होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।